Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ऑल इंडिया के stray vacancy round के लिए Seat Matrix आ चुका है और इस बार stray vacancy round में काफी कम सीटें वैकेंट होके आई हैं। यानी कि ये अगर पिछली बार के हिसाब से लगाई हम तो पिछली बार 20% seat वैकेंट होके आई थी, लेकिन इस बार सिर्फ 10% seat ही वैकेंट होके आई है। कहने का मतलब ये है कि इस बार ओनली 1184 सीट्स ही वैकेंट होके आई हैं, जिससे कट ऑफ ज्यादा डाउन नहीं जाएगी। अभी कितनी रैंक कट ऑफ डाउन जाएगी ये हम इस वीडियो में आगे चर्चा करेंगे। मैं आपको पहले यहाँ बता देता हूँ कि कितनी सीटें वैकेंट रही हैं mbbs के लिए, कितनी सीटें वैकेंट रही हैं bds के लिए, डीम्ड के लिए कितनी सीटें वैकेंट हैं, कैटेगरी वाइज कितनी seat वैकेंट है और पिछले साल कितनी सीटें वैकेंट हैं, वैकेंट थी। तो इसमें आइए देखते हैं हम एक बार पूरा का पूरा मैं आपको ये बता देता हूं। तो 24 का ही देख लेते हैं हम सबसे पहले कि 24 में टोटल वैकेंट seat जो अभी वैकेंट होके आई हैं, जिसमें डीम्ड भी शामिल हैं और इसमें बीएससी नर्सिंग के भी शामिल हैं, bds भी शामिल हैं, तो ये टोटल जो वैकेंट सीटें होके आई हैं ये 1184 सीट्स वैकेंट होकर के आई हैं, जो बहुत ही कम अमाउंट है। अगर 23 का देखें हम तो 23 में ये 2454 सीट्स वैकेंट होके आई थी, यानी कि ये इस साल से डबल सीटें पिछले साल वैकेंट होके आई थी stray vacancy round में, लेकिन इस बार सिर्फ हाफ seat ही पिछली साल की बजाय यहां आई है। mbbs की बात करते हैं हम यहां पर, ओनली mbbs की बात करें तो टोटल 471 seat वैकेंट होके आई है mbbs की सभी कैटेगरी में, जबकि पिछले साल 23 में 916 seat वैकेंट होके आई थी mbbs की, जो इसका डबल अमाउंट था इस साल का। अब कैटेगरी वाइज देखें, इस बार ओपन कैटेगरी में 207 seat वैकेंट होके आई है, जबकि ये पिछले साल 414 सीट्स वैकेंट थी इसमें, यानी कि जस्ट डबल थी इससे। ओबीसी कैटेगरी 108 सीट्स आई है, जबकि पिछली बार 221 सीट्स थी। ईडब्ल्यूएस 34 सीट्स वैकेंट होके आई है, जबकि पिछले साल ये 66 सीट्स वैकेंट होके आई थी। एससी में 93 seat वैकेंट होके आई है, जबकि ये पिछले साल 149 seat वैकेंट होके आई थी। एसटी कैटेगरी में 29 सीट्स ही वैकेंट होके आई है, जबकि ये पिछली बार 66 seat वैकेंट होके आई थी। तो इस साल काफी कम सीटें वैकेंट होके आई हैं। अब ग्रांड टोटल, इस साल टोटल सीट्स 10,832 है, जबकि पिछले साल ये 10,274 सीट्स थी। अगर परसेंटेज देखें mbbs की तो 4.35 सीट्स वैकेंट है ओनली mbbs की, जबकि ये पिछले साल 8.91% seat वैकेंट होके आई थी, यानी कि इस साल से पिछली साल डबल सीटें थी। अगर टोटल परसेंटेज बात करें तो टोटल seat की 10.93 परसेंटेज अब की बार वैकेंट होके आई है, जबकि बार पिछली बार 23.88 परसेंट seat वैकेंट होके आई थी। bds की 290 सीट्स वैकेंट होके आई है, पिछली बार 298 थी, इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा है, लेकिन फ़र्क पड़ा है mbbs Deemed University में, यानी कि Deemed University में अभी ओनली 143 सीट्स ही वैकेंट होके आई हैं stray vacancy round के लिए, लेकिन ये पिछली बार 679 सीट्स वैकेंट होके आई थी। इस बार जो डीम्ड में स्टूडेंट admission ले रहे हैं वो काफी ज्यादा स्टूडेंट admission ले रहे हैं, काफी इंटरेस्टेड दिखा रहे हैं। डीम्ड और private कॉलेजेस में भी हर एक स्टेट में काफी स्टूडेंट admission ले रहे हैं, क्योंकि इस साल का माहौल देख के स्टूडेंट में एक डर बैठ गया है। जो नीचे वाले रैंक वाले स्टूडेंट हैं वो सोच रहे हैं कि अगली बार क्या भी हो सकता है, इसलिए इस बार admission लेना ही बेहतर रहेगा। इसलिए डीम्ड में भी सीटें वैकेंट होके नहीं आ रही हैं और स्टेट के private कॉलेजेस में भी सीटें वैकेंट होके नहीं आ रही हैं इस बार। तो ये इस बार का ये महसूस हो रहा है कि स्टूडेंट में ये डर बैठा हुआ है कि अगली बार पता नहीं क्या होगा, तो इसी बार हम seat ले लेते हैं। बीएससी नर्सिंग की 116 सीट्स वैकेंट होके आई हैं। बीएससी नर्सिंग की जो सीट्स हैं वो सीटें 116 सीट्स वैकेंट होके आई हैं। तो ये जो मैंने आपको बताया है पूरा आंकड़ा बता दिया है पिछले साल का और अब का, कितने पिछले साल सीटें वैकेंट होके आई थी और कितने सीटें वैकेंट होके अब इस साल आई हैं। ज्यादा डिटेल्स के लिए कौन सी कॉलेज में कितनी सीटें वैकेंट आई हैं आप MCC की वेबसाइट पर ये पूरी लिस्ट देख सकते हैं। जिस कॉलेज में admission लेना चाहते हैं उसमें कितनी सीटें हैं आप देख सकते हैं, कौन से स्टेट में कितनी सीटें स्टेट वाइज देख सकते हैं। इसमें ये clear vacancy for stray round UG counselling 2024 पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से Seat Matrix ये दिखाई देगा। उसमें आप देख सकते हैं कौन से स्टेट में कितने सीटें वैकेंट हैं कौन से course में। बाकी सारा आंकड़ा मैंने आपको बता दिया है ये कि कितनी सीटें किस कैटेगरी में वैकेंट होके आई हैं और इस बार जो सीटें वैकेंट होके आई हैं वो बहुत ही कम सीटें हैं। अब एक बार देखते हैं जब इतनी कम seat वैकेंट होके आई हैं तो कट ऑफ पर कितना इफेक्ट पड़ेगा, stray vacancy round के कट ऑफ पर कितना इफेक्ट पड़ेगा, क्या कट ऑफ जा सकती है। तो मैं आपको यहाँ एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहा हूं। यूआर कैटेगरी की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है वो 25,400 तक जा सकती है। ये थर्ड राउंड में 24,842 थी, अभी 25,400 तक जा सकती है। मैं फिर से बोल रहा हूं कि ये जो stray vacancy round की कट ऑफ है यूआर कैटेगरी के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ 25,400 जा सकती है। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ये थर्ड राउंड में 24,982 थी, इस बार ये 25,500 पर जा सकती है ये कट ऑफ। ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ 28,702 थी ये थर्ड राउंड में, लेकिन इस बार 29,100 तक ये कट ऑफ जा सकती है। एससी कैटेगरी में 545 मार्क्स तक मिलने की पॉसिबिलिटी है, एसटी कैटेगरी में 520 मार्क्स तक मिलने की पॉसिबिलिटी है seat. तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। यूआर कैटेगरी 25,400 जा सकती है, ओबीसी 25,500 जा सकती है, ईडब्ल्यूएस 29,100 जा सकती है, एससी कैटेगरी में 545 तक मिल सकता है, एसटी कैटेगरी में 520 तक सिलेक्शन मिल सकता है आपको। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है stray vacancy round के लिए। मैं आपको बता दूं कि ये जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ चेंज होती रहती है Seat Matrix के अकॉर्डिंग। अगर काफी सारी सीटें आता आती तो ये कट ऑफ आपकी थोड़ी सी डाउन चली जाती, लेकिन अभी ज्यादा डाउन जाने के चांसेस नहीं है इसके। बाकी जैसे ही इसके बारे में अपडेट्स मिलेगी MCC की Counselling के बारे में, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। चॉइस फिल स्टार्ट हो चुकी है, आप चॉइस फिल कर सकते हैं और आप एक परफेक्ट लिस्ट तैयार करके चॉइस फिल करें ताकि आपको अच्छा कॉलेज मिले। एक बात का आपको ध्यान रखना है, अगर आपको stray vacancy round में seat मिल जाती है, अगर आपको stray vacancy round में seat मिल जाती है और आप उसको ज्वाइन नहीं करते हैं तो आप अगली बार की नीट की एग्जाम नहीं दे पाएंगे। अगली बार का मतलब आप 2025 में मई में होने वाली एग्जाम में नहीं बैठ पाएंगे। ये आप इस बात का ध्यान रखें और इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको कहीं गलती से कोई bds की seat अलॉट ना हो जाए या फिर आप जिस कॉलेज में नहीं जाना चाहते वो कॉलेज आपको अलॉट हो जाए तो आपका बहुत बड़ा यहाँ नुकसान हो जाएगा। इसलिए आप ध्यान रखें, चॉइस फिल करें और इस बात का ध्यान रखें कि अगर स्टे में आपको seat अलॉट होगी तो उसको आपको ज्वाइन करना ही है, अदरवाइज ज्वाइन नहीं करेंगे तो अगली बार की एग्जाम नहीं दे पाएंगे, नीट का एग्जाम अगली बार का नहीं दे पाएंगे, 2025 की नीट की एग्जाम से आप बाहर कर दिए जाएंगे। तो ये जानकारी थी, मैंने आपको सारा सब कुछ समझा दिया गया, समझा दिया है। बाकी अपडेट्स जैसे ही मिलेंगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।